Hello friends, welcome to my YouTube channel exam target 24। स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल में। सो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं CTET के लिए, जो कि अगस्त में एग्जाम शेड्यूल्ड है, उसके लिए सीडीपी यानी कि चाइल्ड साइकोलॉजी की प्रैक्टिस सेशन की ये हमारा पांचवा सेशन है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस महत्वपूर्ण सेशन की। सेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उससे इंपॉर्टेंट इसकी व्याख्या है जो कि है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पर आधारित, और यहाँ से जो भी इसकी डिस्कशन है कि जो व्याख्या होगी उसको आप नोट करिए, वहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन बनने की पूरी पूरी संभावना है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस महत्वपूर्ण सेशन की। लेते हैं आज के पहले क्वेश्चन। हावर्ड गार्डनर के बुद्धि के बारे में विचारों के अनुसार ये बताना है। हावर्ड गार्डनर के बुद्धि के बारे में उनके विचार के अनुसार क्या है। तार्किक गणितीय बुद्धि बुद्धि का सर्वोत्तम प्रकार है। दूसरा है दूसरों की भावनाओं को समझने की क्षमता संगीती बुद्धि कहलाती है। तीसरा है बुद्धि के तीन प्रकार हैं, विश्लेषणात्मक, सृजनात्मक और व्यावहारिक। और चौथा ऑप्शन है हर व्यक्ति अपने आप में विभिन्न प्रकार की बुद्धियों के विविध स्तर निहित करता है। आइए इसका आंसर देखते हैं, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी, यानी कि हर व्यक्ति अपने आप में विभिन्न प्रकार की बुद्धियों के विविध स्तर निहित करता है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। हावर्ड गार्डनर ने इसकी व्याख्या देखते हैं। हावर्ड गार्डनर ने बहुबुद्धि के सिद्धांत का प्रस्ताव रखा। इनके अनुसार हर व्यक्ति अपने आप में विभिन्न प्रकार की बुद्धियों के विविध स्तर निहित करता है। गार्डनर ने बुद्धि के सिद्धांत को सूचना को संसाधित सूचना को संसाधित करने के लिए एक जैव मनोवैज्ञानिक क्षमता के रूप में इसे परिभाषित किया है, जिसे सांस्कृतिक व्यवस्था में समस्याओं को हल करने या संस्कृति में मूल्यों के उत्पादन को बनाने के लिए सक्रिय किया जाता है। हावर्ड गार्डनर के अनुसार उन्होंने बहुबुद्धि सिद्धांत के सिद्धांत को आठ विभिन्न प्रकार की बुद्धियों में वर्गीकृत किया है। तो कभी आपसे पूछ ले कि गार्डनर ने कितने प्रकार की बुद्धि की व्याख्या की है, तो आठ प्रकार की बुद्धियां हैं। आइए देखते हैं वो कौन कौन सी बुद्धियां हैं। इसमें दिया नहीं है, लेकिन ये आपको याद रखना है, आठ प्रकार की बुद्धियों का उसने विश्लेषण किया हुआ है। अगला क्वेश्चन लेते हैं। एक अध्यापिका को विद्यार्थियों को किसी समस्या पर, चलिए देखते हैं क्या है। एक अध्यापिका को विद्यार्थियों को किसी समस्या पर कार्य करते समय अपने विचारों के मौखिकीकरण के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए। तो क्या है, ये एक रीजन है और एक इसका कारण है। ये देखते हैं क्या है। निजी वाक बच्चों के संज्ञानात्मक विकास को सुसाधित करता है। ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही विकल्प चुनना है। ए और आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या है। बी है ए और आर दोनों सही हैं लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं है। और सी है ए सही है लेकिन आर गलत है। और डी है ए और आर दोनों गलत हैं। तो करेक्ट आंसर क्या है, ए वाला है। एक अध्यापिका को विद्यार्थियों को किसी समस्या पर कार्य करते समय अपने विचारों के मौखिकरण के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए, क्योंकि निजी वाक्य यानी कि भाषा बच्चों के संज्ञानात्मक विकास को सुसाधित करता है। भाषा विकास बच्चों के संज्ञानात्मक विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। यह बच्चों की संज्ञानात्मक क्षमताओं को कभी बाधित नहीं करता है। ठीक है, तो याद आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन लेते हैं। विद्यार्थियों में समालोचनात्मक चिंतन को बढ़ावा देने के लिए महत्वपूर्ण है। निम्नलिखित हेतु प्रचुर अवसर प्रदान किए जाएं। किस तरह से? देखिए, विषय वस्तु का कंठस्थीकरण, अध्यापिका के निष्क्रिय अनुसरण हेतु, विविध जानकारियों की पुष्टि करने हेतु, या फिर किसी समस्या पर अपसारी चिंतन करने हेतु। तो आइए देखते हैं इसका आंसर क्या है। तो इसका आंसर डी है, यानी कि तीन और चार, तीन और चार करेक्ट हो जाएंगे। समालोचनात्मक चिंतन, समालोचनात्मक चिंतन शिक्षार्थियों के विकास को समझने और मूल्यांकन करने में मदद करता है। यह अच्छे या तर्कसंगत निर्णय लेने और गलत निर्णय को अस्वीकार करने में शिक्षार्थियों की मदद करता है। समालोचनात्मक चिंतन में चीज़ों को खुले दिमाग से देखना और अवलोकन करना और एक विचार या अवधारणा को यथासंभव कई कोणों के रूप में जांचना शामिल है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। एक संरचनावादी कक्षा में अध्यापिका किस पर जोर देती हैं? संरचनात्मक कक्षा में रचनात्मक मूल्यांकन, मानकीकृत मूल्यांकन, मानक संदर्भित मूल्यांकन या फिर योगात्मक मूल्यांकन। तो किस तरह का होगा? ये होगा रचनात्मक मूल्यांकन। इस पर जोर देती हैं शिक्षिका। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। आइए इसकी व्याख्या देखते हैं। एक संरचनावादी कक्षा में एक अध्यापिका रचनात्मक मूल्यांकन पर जोर देती हैं। मूल्यांकन सीखने की प्रक्रिया में सुधार के उद्देश्य से डेटा एकत्र करने, प्राप्त करने और उपयोग करने की एक प्रक्रिया है। रचनात्मक मूल्यांकन शिक्षार्थियों की प्राप्ति में सुधार करने के लिए शिक्षण और अधिगम की गतिविधियों को संशोधित करने के लिए अधिगम की प्रक्रिया के दौरान शिक्षकों द्वारा नियोजित औपचारिक और अनौपचारिक मूल्यांकन प्रक्रिया की एक श्रृंखला है। अगला क्वेश्चन लेते हैं। समावेशी शिक्षा डैश के विविध जरियों के निष्कासन पर बल देती है। प्रस्तुतिकरण, अभिव्यक्ति, संलग्नता या फिर भेदभाव। तो किस पे बल देता है? ये भेदभाव पर बल देता है, निष्कासन पर, यानी कि भेदभाव नहीं होना चाहिए। देखिए आइए देखते हैं इसकी व्याख्या। समावेशी शिक्षा भेदभाव के विविध जरियों के निष्कासन पर बल देती है, यानी कि जो समावेशी कक्षा है या फिर शिक्षा है उसमें जो शिक्षार्थी या जो विद्यार्थी हैं उनके बीच में भेदभाव नहीं होना चाहिए।
और होना भी यही चाहिए। समावेशी शिक्षा का अर्थ है कि कि सभी छात्र उपस्थित होते हैं और उनके पड़ोस के स्कूलों द्वारा आयु उपयुक्त नियमित कक्षाओं में उनका स्वागत किया जाता है और उन्हें स्कूल के जीवन के सभी पहलुओं को सीखने, योगदान देने और भाग लेने के लिए समर्थन दिया जाता है। समावेशी शिक्षा इस बारे में है कि हम अपने स्कूल, स्कूलों, कक्षाओं, कार्यक्रमों और गतिविधियों को कैसे विकसित और डिजाइन करते हैं ताकि सभी छात्र एक साथ सीखें और भाग लें। समावेशी शिक्षा एक सामान्य सीखने के माहौल में की जाती है। अगला क्वेश्चन लेते हैं। एक ऐसी कक्षा में जिसमें विविध सामाजिक आर्थिक परिवेश में शिक्षार्थी आते हैं, एक अध्यापिका को क्या करना चाहिए? देखिए, ये आपके निजी जीवन से भी जुड़ा हुआ क्वेश्चन है। जब भी आप टीचिंग करने जाएंगे विद्यालय में तो आपको इस तरह के देखने को मिलेंगे, तो इसीलिए सीटेट इस तरह के तैयार करता है। देखते हैं, अधीनस्थ समूह में संबंधित विद्यार्थियों के लिए कमतर अपेक्षाएं बनाना और कायम रखना। बी है समावेशी भाषा जैसे कि हमारा विद्यालय, हमारी कक्षा का इस्तेमाल करना। और सी है प्रबल समूहों से संबंधित विद्यार्थियों में अलगाव की भावना को बढ़ावा देना। और डी है अधीनस्थ समूहों से संबंधित विद्यार्थियों के बारे में रूढ़िवादों को बढ़ावा देना और रूढ़िवाद भय पैदा करना। तो इसमें क्या हो जाएगा? इसमें हो जाएगा B, option number B correct हो जाएगा। एक कक्षा में विविध सामाजिक आर्थिक परिवेशों से विद्यार्थी आते हैं। एक अध्यापक निम्नलिखित तरीकों से समावेशी वातावरण की रचना कर सकती हैं, जैसे बच्चों के सीखने के अनुभवों को बाधित करने वाली अपनी रूढ़ियों और विश्वासों पर चिंतन करें। समावेशी भाषा जैसे कि हमारा विद्यालय, हमारी कक्षा का इस्तेमाल करना, उन्हें अन्य छात्रों के बीच कक्षा में अपनी नैतिकता और संस्कृति को साझा करने का अवसर देना। तो चलिए इस सेशन को आज यहीं तक रखते हैं और उम्मीद करते हैं सेशन पसंद आएगा। पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। धन्यवाद।